Hello guys, welcome to Techky Yasser YouTube channel. And guys, Vivo T3 Pro smartphone के बारे में तो आप सभी को पता होगा। अभी रिसेंटली Vivo ने कुछ दिन पहले इंडियन मार्केट में लॉन्च करा था। अंडर 25,000 रुपीस में एक सॉलिड ऑलराउंडर स्मार्टफोन है। आप में से बहुत सारे लोग के कमेंट आ रहे थे, भाई Vivo T3 Pro को परचेस कर ले या जिसका बड़ा भाई Vivo T3 Ultra launch होने वाला है उसका वेट करे, दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेटर रहेगा, कौन सा ज्यादा Value For Money रहेगा। तो आज की इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स एंड कंफ्यूजन को दूर करने वाला हूँ। करेंगे यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन का कंपेरिजन एंड एग्जैक्टली मैं कौन सा यूजर को कौन सा फोन लेना चाहिए कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। कंपैरिजन को स्टार्ट करते हैं दोनों स्मार्टफोन की प्राइस पॉइंट के बारे में कि एग्जैक्टली में प्राइस पॉइंट आपको कितना फर्क देखने को मिलता है। Vivo T3 Pro smartphone eight two ninety eight वाला वेरिएंट 25,000 रुपीस का है। ऑफर में आपको 22-23,000 रुपीस के आसपास इजीली देखने को मिल जाता है। Vivo T3 Ultra smartphone का जो 8/298 वाला वेरिएंट है ऐसे तो 32,000 रुपीस में लॉन्च हुआ है, लेकिन 3,000 रुपए का आपको बैंक डिस्काउंट मिलता है। इफेक्टिवली ये स्मार्टफोन का आप ले पाओगे 29,000 रुपीज में। तो दोनों स्मार्टफोन का जो 8/298 वाला वेरिएंट है आपको 5 से 6,000 रुपए का डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। चलिए अब कंपैरिजन को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन के build design and first look के साथ में। तो Vivo T3 Ultra में देखोगे लेदर बैक वाला डिजाइन है, सर्कुलर टाइप का कैमरा लेआउट है, दिखने में फोन जबरदस्त है। वही T3 Ultra अगर आप देखोगे Vivo V40 जैसा आपको डिजाइन देखने को मिलता है, तो ये आपकी पर्सनल चॉइस रह सकती है। वैसे आपको प्रो वाले वेरिएंट का बेटर डिजाइन लगा या अल्ट्रा का बेटर लगा, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो दोनों में यहाँ पर आपको 6.78 इंच का एक 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में कर्व एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, लेकिन जो रेजोल्यूशन है वहां पर आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। जो प्रो वाला वेरिएंट है वहां पर आपको फुल एचडी डिस्प्ले मिलता है, जबकि T3 Ultra में यहाँ पर आपको 1.5K resolution वाला डिस्प्ले मिलता है। तो डिस्प्ले के मामले में अल्ट्रा वाला डिस्प्ले आपको स्लाइटली बेटर यहाँ पर दिया गया है। रैम एंड रोम की अगर हम बात करें दोनों में आपको जो 8/298 से बेस स्टार्ट होता है, देन 8256 वाला वेरिएंट भी देखने को मिलता है। अल्ट्रा में आपको एक ट्वेल्व जीबी रैम वाला वेरिएंट भी देखने को मिलेगा। दोनों में डुअल सिम का सपोर्ट है, एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पर आपको जो Vivo T3 Pro है वहां पर UFS 2.2 plus LPDDR4X का कॉम्बिनेशन मिलता है, जबकि अल्ट्रा में आपको UFS 3.1 plus LPDDR5X वाला रैम टाइप यहाँ पर दिया जाएगा। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो प्रो वाले वेरिएंट में यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का सेवन जेन थ्री वाला चिपसेट देखने को मिलता है, जबकि अल्ट्रा में आपको डायमेंसिटी 9200 प्लस वाला चिपसेट देखने को मिलने वाला है। तो परफॉर्मेंस में अगर आप कंपैरिजन करोगे तो कंपैरिजन नहीं है। एंड टू टू स्कोर अगर आप देखोगे स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री का अराउंड एट लाख के आसपास देखने को मिलता है, जबकि डायमेंसिटी 9200 प्लस का आपको 1.6 मिलियन मतलब 16 लाख के अराउंड देखने को मिल जाता है। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको अल्ट्रा में आप कह सकते हो डबल यहाँ पर बेटर देखने को मिलती है। तो परफॉर्मेंस के मामले में नो डाउट अब Vivo का जो T3 Pro अपनी प्राइस पॉइंट पे डिसेंट है, लेकिन अल्ट्रा के साथ में कंपैरिजन नहीं है। कैमरास की अगर हम बात करें तो दोनों में यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप मिलता है। प्रो में यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल सोनी MX8 वाला सेंसर मिलता है OIS के साथ में, देन एक 8 का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है, जबकि अल्ट्रा में जो 50 मेगापिक्सल का सेंसर है वो आपको सोनी IMX921 वाला मिलता है OIS के साथ में। देन यहाँ पर भी आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिया गया है। सेल्फी कैमरा प्रो में आपको 16 मेगापिक्सल का मिलता है, जबकि जो अल्ट्रा है वहां पर आपको 50 मेगापिक्सल का दिया गया है। तो कैमरा डिपार्टमेंट में भी यहाँ पर अल्ट्रा आपका बेटर रहेगा, बिकॉज प्राइमरी सेंसर भी आपको बेटर मिल जाता है, सेल्फी कैमरा भी बेटर देखने को मिलता है। एंड्रॉइड वर्जन एंड यूआई की अगर हम बात करें, दोनों स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पर रन करते हैं, दोनों में फन टच ओएस यहाँ पर दिया गया है। सेंसर्स दोनों में आपको सिमिलर मिल जाते हैं, सारे सेंसर है, in display fingerprint scanner, face unlock का फीचर, 3.5 हेडफोन जैक दोनों में नहीं मिलता है। दोनों में यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट दिया गया है, लेकिन IP68 जो है आपको अल्ट्रा में मिलता है, जबकि प्रो में वहां पर मिसिंग है। बैटरी लाइफ की अगर हम बात करें तो दोनों में आपको सिमिलर बैटरी कॉन्फ़िगरेशन मिल जाता है, दोनों में आपको 5500 mAh की बैटरी मिलती है एंड 80 वॉट का fast charger out of the box देखने को मिलता है। सो गाइस ये था यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन का कंपैरिजन। अब आप पूछोगे भाई दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेटर है, देखो अगर आपका बजट इशू नहीं है तो डेफिनेटली मैं बोलूंगा अल्ट्रा फार बेटर स्मार्टफोन है एज कंपेयर टू प्रो से, बिकॉज वहां पर आपको बेटर जो है 1.5K वाला डिस्प्ले मिल जाता है, बेटर परफॉर्मेंस है, बेटर कैमरास मिल जाते हैं, आईपी रेटिंग का भी सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है। लेकिन एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि दोनों स्मार्टफोन पर आपको 5 से 6 हजार रुपए का डिफरेंस भी देखने को मिलता है। तो अगर आपका बाईस हजार रुपए के आसपास का टाइट बजट है एंड आपको एक Vivo का सॉलिड ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए तो डेफिनेटली T3 Pro तो अपनी जगह पे एक Value For Money स्मार्टफोन है, आप उसके साथ में चले जाना। लेकिन आपका बजट इशू नहीं है, आप 28 से 30,000 रुपीज का बजट है, लेकिन आपको एक बेटर ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए, तब मैं बोलूंगा Vivo T3 Ultra smartphone को परचेस कर लेना अंडर 30,000 रुपीज में, बहुत ही सॉलिड स्मार्टफोन है। वैसे गाइस आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना दोनों स्मार्टफोन का हमारा कंपैरिजन आपको कैसा लगा। आप प्रो के साथ में जाओगे, अल्ट्रा के साथ में जाओगे, या दोनों स्मार्टफोन को लेकर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरीज है, मुझे पूछना नीचे कमेंट्स में। सो होप कमेंट्स नहीं होगी एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।